दोस्तों, कहानी की इस सातवें चैप्टर में आप सभी का स्वागत है। ऋषि वसुधा को लेकर गाड़ी में बैठ गया। उसने वसुधा की ओर पानी की बोतल बढ़ाई तो वसुधा ने पानी पिया और फिर से ऋषि की, ऋषि को बोतल पकड़ा दी। हम्म तो अब बताओ, तुम रो क्यों रही थी? ऋषि ने उसका मुंह पूछते हुए कहा। पहले आप बताइए कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं? ये सुन ऋषि चुप हो गया। उससे कुछ कहते ही नहीं बना। उसकी खामोशी देख वसुधा बोली, अब चुप क्यों है? बोलिए, आप यहाँ रोज आते हैं ना, और आप मेरे कॉलेज भी आए थे ना, तो फिर आप मुझे आप मुझसे मिले क्यों नहीं? अब अबे बोल अबे बोल क्यों नहीं देता कि भाभी के लिए ही आता है। आवाज़ सुन वसुधा आगे की सीट की ओर देखने लगी, जिस पर रोनित बैठा था। रोनित जी आप? वसुधा हैरानी से बोली, जी भाभी मैं, ये मुझे यहाँ ले आया। खुद तो इतने दिनों से रोमियो की तरह आपकी गलियों के चक्कर लगा रहा है और आज मुझे भी अपने साथ ले आया। रोनित ने मजाकिया लहजे में बोला तो ऋषि उसे घूरने लगा। देखा कैसे घूर रहा है मुझे। रोनित ने डरने का नाटक करते हुए कहा तो वसुधा के होठों पे हल्की सी मुस्कान खिल गई, जिसे देख ऋषि के दिल को सुकून मिला। वो भी हल्का सा मुस्कुराया। तुम ठीक हो और तुम्हारी पढ़ाई? ऋषि ने सवाल किया। सब बढ़िया है, आप बताइए घर पर सब कैसे हैं? भाभी, दादी माँ, भैया और और ऋषि ने गहरी निगाह डाल पूछा। और आप? वसुधा ने आखिरी का आप शब्द बहुत ही प्यार और अपनेपन से कहा, मैं भी ठीक हूँ। ऋषि एटीट्यूड में बोला, तुम जब मुझे मिस कर रही थी तो मुझे फ़ोन कर देती। ऋषि उसे देखते हुए बोला, मेरे पास आपका नंबर नहीं था। वसुधा ने धीरे से कहा, हम्म, अब अब तो आ गया ना नंबर तुम्हारे पास। ये सुन वसुधा ने हाँ में सिर हिला दिया। तो अब सेव कर लेना और किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे फ़ोन कर देना। जी दोस्तों, ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है और मुझे जुकाम हो गया है, तो अगर आप लोगों को थोड़ी सी कहानी मेरी आवाज़ में समझने में दिक्कत हो तो प्लीज़ आप लोग पढ़ लीजिएगा। उसकी ऐसी बातें सुन रोनित बोर हो गया। उसने दोनों को देखते हुए कहा, तुम दोनों कंटिन्यू करो, मैं ज़रा बाहर घूम कर आता हूँ, तुम्हारी ये फॉर्मेलिटीज़ ख़त्म हो जाएं तो ज़रा पप्पियाँ झप्पियाँ पा लेना। ये सुन वसुधा आंखें बड़ी कर ऋषि को देखने लगी। रोनित गाड़ी से बाहर आ गया। अब गाड़ी में सिर्फ वसुधा और ऋषि ही रह गए। वसुधा एक कोने में सिमटी बैठी थी। कुछ देर पहले जो हुआ उसे याद कर उसके गाल लाल हो गए। भावनाओं के आवेग में आकर ऋषि के गले लगते समय तो उसने एक पल भी ये नहीं सोचा था कि उसके बाद सिचुएशन सिचुएशन ऐसे अकवर्ड हो जाएगी। जी, अजीब लड़की है। अभी कुछ देर पहले तो ऐसे आकर लिपट गई थी कि जाने कब से बेकरार हूँ मुझसे मिलने के लिए, और अब ऐसे दूर है जैसे वो उसकी गलती थी। ऋषि ने मन ही मन कहा। ऋषि लगातार उसे देखे जा रहा था। उसकी नज़रों का ताप जब वसुधा से बर्दाश्त नहीं हुआ तो उसने ऋषि की ओर नज़रें उठाकर धीरे से कहा, आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे? मन ही मन नहीं है। ऋषि ने सीधे सीधे कहा तो वसुधा उसकी आंखों में झांकने लगी, जैसे उसकी आंखों में उसके कहे शब्दों का मतलब तलाश कर रही हो। ऋषि भी उसकी आंखों में देखने लगा। कुछ देर बाद वसुधा ने नजरें फेर उससे पूछा, आप उस दिन मेरे कॉलेज आए थे तो मुझसे क्यों नहीं मिले? तो तुम्हें पता चल गया था कि मैं आया था। हाँ, और आपको मिलने के लिए मैं गेट तक दौड़ती आई थी, लेकिन आप जा चुके थे। क्यों? ऋषि ने पूछा तो वसुधा फिर से उसे देखने लगी। क्यों मिलना चाहती थी मुझसे? ऋषि ने पूछा। बस मेरा मन था, वसुधा ने कहा तो ऋषि ने उसे एक नज़र देखा, फिर बाहर देखने लगा। आप अब भी मुझसे नाराज़ हैं? देखिए, मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई। मैंने आपको ना जाने क्या क्या कह दिया गुस्से में, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। वसुधा ने अपने कान पकड़ लिए। ये क्या कर रही हो वसुधा? ऋषि ने उसका कान छुड़ाते हुए कहा, माफ़ी मांगने की माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसका मतलब आपने मुझे माफ़ कर दिया? भूल जाओ उस बात को। ये बताओ, तुम्हारा मन लगा यहाँ? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? ऋषि ने बात बदलते हुए कहा, जी सब सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप चिंता ना करें। वसुधा ने धीमे से जवाब दिया, ठीक है तो अब तुम जाओ, रात बहुत हो चुकी है। ऋषि ने कहा तो वसुधा उसे हैरानी से देखने लगी। आप रात भर यहाँ खड़े हो सकते हैं मेरे लिए, और मैं थोड़ी देर आपके साथ यहाँ बैठ भी नहीं सकती, मुझे यहीं रहना है आपके पास, वसुधा ने कहा तो ऋषि ने अपनी एक आईब्रो ऊपर कर उसे देखने लगा, जैसे पूछ रहा हो, क्या सच में तुम्हें मेरे साथ मेरे पास रहना है? देखो, मेरी बात अलग है, तुम यहाँ की स्टूडेंट हो और मैं नहीं चाहता कि किसी को भी यहाँ पता चले कि तुम मेरी वाइफ हो, एंड I am sure तुम भी नहीं चाहती कि अभी किसी को तुम्हारी शादी के बारे में पता चले। ऋषि ने कहा तो वसुधा ने भी सिर झुका कर कहा, जी तो फिर जाओ, ऋषि ने कहा। वसुधा उसकी बात बेमन से गाड़ी से बाहर जाने लगी कि फिर से मुड़कर ऋषि से बोली, आप मुझसे मिलने आते रहेंगे ना? हम्म, जब तुम्हारा मन करे तो मुझे कॉल कर देना, मैं आ जाऊंगा। ऋषि बोला, तो क्या आपका मन नहीं करेगा मुझसे मिलने का? वसुधा के सवाल पे ऋषि ने उसे देखा, फिर अपनी बात दोहराते हुए बोला, जब तुम्हारा मन करे फ़ोन कर देना, मैं आ जाऊंगा। तो क्या मैं आपको फ़ोन कर सकती हूँ? हम्म, ऋषि ने छोटा सा जवाब दिया। वसुधा उसे देखते हुए बाहर आई और हॉस्टल की ओर जाने लगी। बाहर उसे रोनित मिल गया। भाभी आप जा रही हैं? हाँ, वसुधा ने कहा और बाय बोल वहाँ से अंदर चली गई। उसके अंदर जाते ही रोनित गाड़ी में आया तो देखा ऋषि की नज़रें वसुधा के कमरे की खिड़की पर ही थी। कुछ देर बाद जब वसुधा कमरे में पहुंची तो उसने ऋषि को देख बाय किया। जवाब में ऋषि ने भी उसे हाथ दिखा दिया। उसने रोनित से गाड़ी स्टार्ट करने को कहा तो रोनित ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। अब बोल, क्या अब भी यही कहेगा कि भाभी तुझसे प्यार नहीं करती? रोनित ने कहा। शायद नहीं, ऋषि बोला। अजीब बेवकूफ़ इंसान है। उनका इस तरह से आकर तेरे गले लगना, तुझे मिलने के लिए तड़पना, ये सब प्यार नहीं तो और क्या है? रोनित चिढ़ते हुए बोला। जब तक उसे इस बात का एहसास नहीं हो जाता तब तक कुछ नहीं है। हो सकता है उसे मेरा इग्नोर करना अच्छा ना लगा हो, हो सकता है उसे मेरा उससे बात ना करने की वजह से या मुझे गलत समझने की वजह से एक गिल्ट हो उसके मन के अंदर। ऋषि सोचते हुए बोला, तू इंसान नहीं पत्थर है। पता नहीं तुझे कैसे समझ नहीं समझ आएगा कि वो तुझसे प्यार करने लगी हैं। रोनित गुस्से से बोला। जिस दिन वो खुद आकर मुझे कह देंगी उस दिन मैं भी जाऊंगा, और जिस दिन वो मुझसे आकर कह देंगी उस दिन मैं समझ भी जाऊंगा और मान भी जाऊंगा कि उसे मुझसे प्यार है। और अभी जो ये सब हुआ ये सब वक्त की मांग थी, बस और कुछ नहीं। ऋषि की ऐसी बातें सुन रोनित का सिर चकरा रहा था। उसका मन तो कर रहा था कि ऋषि को एक झन्नाटेदार थप्पड़ मारे जिससे कि ऋषि के दिमाग के दरवाजे खुल जाएं, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं थी, इसीलिए वो मनमसोस के रह गया और उसके हाथ स्टीयरिंग पर कस गए। अगर मुझ पर गुस्सा आ रहा था तो मुझे थप्पड़ मारने का मन कर रहा है तो मन में ये ख्याल निकाल दे। ऋषि एटीट्यूड से बोला। हाँ, क्योंकि तू है ही डेविल शैतान की तरह। शैतान की तरह दिमाग चलता है तेरा, इसीलिए तेरे मन में क्या चल रहा है ये भी तुझे पता चल गया। इसीलिए मेरे मन में क्या चल रहा है ये भी तुझे पता चल गया। रोनित खींचते हुए बोला। तो इसका मतलब तू सच में मुझे थप्पड़ मारने वाला था? ऋषि ने आंखें छोटी कर रोनित को देखा। हाँ, और वो भी बहुत जोर का। रोनित ने उसे थप्पड़ दिखाते हुए कहा तो ऋषि के होठों पे टेढ़ी मुस्कान आ गई। इधर वसुधा जब खिड़की से दूर गई तो देखा पीछे निशा खड़ी थी, जिसके चेहरे पे हजारों सवाल थे। वसुधा हड़बड़ा गई उसे देखकर। क्या अब ऐसे ही देखती रहेगी या जवाब भी देगी, या मैं खुद तुझसे खुलकर सवाल पूछूं? निशा ने उसे घूरते हुए कहा।
वो मैं नीचे गई थी क्योंकि मुझसे मिलने के लिए कोई आया था। कौन? वो मेरे मेरे वसुधा भी सोच ही रही थी कि निशा बोली, देख, झूठ तो तू मुझसे बोलना मत, क्योंकि खिड़की से मैं सब देख चुकी हूँ। ये सुन वसुधा ने सिर झुका लिया। निशा ने उसके आगे ऋषि की फ़ोटो की और बोली, नीचे जो था वो ऋषि खन्ना ही था ना? और उस दिन भी तो ऋषि खन्ना के लिए ही भागी थी ना गेट की ओर। वसुधा ने कोई जवाब नहीं दिया। देख, ऐसे चुप मत रहे, तू मुझे ये बता कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। तू ऋषि खन्ना को इतनी करीब से जानती है, कैसे तू जानती है, कैसे तू जानती है ना वो कौन है वो? देख, ऐसे लोगों का कोई भरोसा नहीं होता, तुम इन सब के चक्करों में मत पड़। और मैंने तो सुना है कि अभी कुछ दिन पहले उसकी शादी हुई है, फिर ये सब, ये ठीक नहीं है, तो तो दूर रह। निशा उसके आगे कुछ बोलती उसके पहले ही वसुधा बोली, वो पति है मेरे। निशा हैरान वसुधा को देखने लगी। क्या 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 कहा तुमने? से it again. जो तुमने कहा मैंने क्या वही सुना? हाँ, तुमने बिल्कुल सही सुना। ऋषि खन्ना पति है मेरे और उनकी शादी किसी और से नहीं, मुझसे ही हुई है। मैं ही हूँ उनकी वो सीक्रेट वाइफ जिसके बारे में कहीं कोई खबर नहीं छपी, ना ही उसकी कोई फ़ोटो। वसुधा बोली, ऐसा कैसे हुआ? तुम तो अपनी दी की शादी में गई थी ना, तो तुम्हारी शादी कैसे? निशा को अब भी विश्वास नहीं हो रहा था। देख, तू यहाँ बैठ आराम से और मेरी बात ध्यान से सुन। मैं जो भी तुझे बताऊंगी वो सिर्फ तेरे और मेरे बीच रहेगा। मैं नहीं चाहती कि ये सच किसी को अभी पता चले। एटलीस्ट जब तक मेरी पढ़ाई पूरी नहीं होती तब तक किसी को ना पता चले कि मैं ऋषि खन्ना की वाइफ हूँ। वसुधा ने निशा को बेड पर बिठाया और उसे पानी का ग्लास देते हुए बोली, पानी पी। निशा ने पानी पिया और वसुधा के कुछ कहने का इंतज़ार करने लगी। वसुधा ने निशा की आंखों में देखा, फिर उसे शादी की रात वाली सारी कहानी कह सुनाई कि कैसे वो और ऋषि इस अनचाहे शादी के बंधन में बंध गए। निशा ने कुछ देर सोचा और बोली, लेकिन ये तो गलत हुआ ना वसुधा तेरे साथ। मैं अपने पापा की बात नहीं टाल सकती। मैंने उनकी खुशी के लिए किया और तेरी खुशी, क्या तू खुश है ऋषि के साथ? निशा ने कहा तो वसुधा सोच में पड़ गई। अभी वो ऋषि के साथ रही ही कितना है कि वो ये बता सके कि वो खुश है या नहीं। क्या सोच रही है?
नहीं है ना कोई जवाब? निशा बोली, ऐसी कोई बात नहीं है, मैंने तो इस बारे में कभी सोचा ही नहीं, क्योंकि अभी उन्हें इतना जाना ही कहाँ है और रही भी नहीं उनके साथ। लेकिन जितना भी जाना है इतना तो समझ गई हूँ कि वो बहुत ही अच्छे इंसान हैं। उन्हें खुद से ज़्यादा दूसरों की परवाह होती है, अपने परिवार से बहुत प्यार करते हैं और मेरे लिए तो कुछ भी कर सकते हैं। इतना भरोसा है मुझे उन पर। उनके साथ हमेशा ही मुझे सेफ फील होता है, एक सुकून होता है उनके पास रहने से। वसुधा मुस्कुराते हुए बोली, हाँ वो तो मैंने देखा ऊपर से जिस तरह से तू भागती हुई जाकर उनके गले लगी थी। वैसे एक बात तो बता, कहीं तुझे उनसे प्यार तो नहीं हो गया? निशा ने कहा तो वसुधा ब्लश करने लगी। प्यार का तो नहीं पता, लेकिन मिस ज़रूर कर रही थी उन्हें। और जब उन्होंने बताया कि वो नीचे हैं तो मैं खुद को रोक ही नहीं पाई। वसुधा मुस्कुराते हुए बोली, हम्म तो तू अब मिसेज वसुधा ऋषि खन्ना हो गई है। निशा स्टाइल से बोली तो वसुधा ने तुरंत होठों पे उंगली रख कर उसे कर चुप रहने का इशारा कर दिया और दोनों खिलखिलाकर हंसने लगी। कुछ देर हंसने के बाद निशा एकदम से सोचते हुए बोली, तो इसका मतलब तू संजय से प्यार नहीं करती? वाट, संजू से मैं प्यार? क्या बकवास कर रही है तू? वसुधा हैरानी से बोली, हाँ संजय, वो तो तुझे बहुत पसंद करता है पहले दिन से, और मुझे लगा कि शायद तू भी उसे चाहती है। निशा बोली, ऐसा कुछ नहीं है, ना ही मैं संजय को चाहती हूँ और ना ही वो मुझे पसंद करता है और ना ही प्यार करता है तुझे। तुझे ज़रूर कोई गलतफहमी हुई है, हम तो बस अच्छे दोस्त हैं। वसुधा विश्वास से बोली, अच्छा ऐसा है तो ठीक ही है, लेकिन तू इस बात का ध्यान रखना क्योंकि उसकी आंखों में मैंने तेरे लिए अलग ही एहसास देखे हैं। ऐसा कुछ नहीं है, तू ज़्यादा सोच रही है। वसुधा ने कहा, अच्छा भगवान करे ऐसा ही हो और मैं जो सोच रही हूँ वो गलत ही हो। निशा ने कहा, हाँ बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है, संजू मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त है, बस और कुछ नहीं। वसुधा ने कहा, हम्म तो मैडम अब ये बताइए कि आपने हमारे क्रश ऋषि को हमारा जीजा जी बना दिया। पता है कितनी लड़कियां मरती हैं उस पर, तूने उन लड़कियों के अरमानों पर पानी फेर दिया। उस दिन जब कॉलेज में आया था तो लड़कियां मक्खी की तरह भिनभिना रही थी उसके इर्द गिर्द। तो तू जरा संभल कर, कहीं कोई और ना उड़ा ले जाए तेरे ऋषि को। निशा ने छेड़ते हुए कहा।
ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि मैं उन्हें अच्छे से जानती हूँ। जो लड़कियाँ उनका लुक देख कर उनके आगे पीछे घूम रही हैं ना, एक बार उनका गुस्सा देख लेंगी ना तो सौ किलोमीटर की दूरी पर रहेंगी उनसे। गुस्से में पूरे के पूरे राक्षस बन जाते हैं वो, लेकिन है बहुत ही स्वीट। मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, मेरी हर बात की खबर है उन्हें। मेरे कहने से पहले मेरे मन की बात जान लेते हैं, वसुधा खोए हुए ही बोली। ओ हेलो, तू तो खो गई अपने ऋषि के ख्याल में। कहीं प्यार तो नहीं हो गया तुझे जीजा जी से? निशा ने उसके आगे चुटकी बजाते हुए कहा, प्यार नहीं, ये क्या बोल रही है तू? ऐसा कुछ नहीं है, वसुधा सकपकाते हुए बोली। अभी नहीं है तो बहुत जल्दी हो जाएगा, निशा ने आंखें मटकाते हुए कहा और दोनों सहेलियां हंसते हंसते बेड पर गिर गई। वसुधा का कॉलेज। वसुधा ऋषि से मिलने के बाद बहुत ही खुश थी। उसके चेहरे पे अलग ही चमक थी। ब्रेक टाइम में कैंटीन में बैठे सभी कॉफ़ी पी रहे थे कि तभी संजय वहां आया और उनके साथ बैठते हुए बोला, क्या बात है वसुधा, आज तो तुम बहुत खुश नजर आ रही हो। ये सुन निशा और वसुधा दोनों एक दूसरे को देखने लगी। कौन? मैं? नहीं तो, मैं तो ऐसे ही रहती हूँ, वसुधा ने खुद को संभाल कर कहा। अच्छा ठीक है, तुम कह रही हो तो मान जाता हूँ, लेकिन तुम्हारे चेहरे की रंगत बता रही है कि तुम कि कुछ तो बात ज़रूर है। संजय बोला, क्या तुम भी संजू उसके पीछे पड़ गए? तुम बताओ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हारी कोई क्लास नहीं है क्या? निशा ने कहा। हाँ है ना क्लास, लेकिन थोड़ी देर बाद तुम लोगों को देखा तो यहाँ चला आया, सोचा मैं भी कॉफ़ी पी लूँ, संजय ने सफाई देते हुए कहा। गुड, तो कॉफ़ी पियो और भूख लगी हो तो कुछ खा भी लेना, लेकिन हमारा दिमाग मत खाओ, निशा ने चिढ़ते हुए कहा। अरे यार, तुम क्यों नाराज़ हो रही हो? मैंने तो बस ऐसे ही पूछ लिया था, संजय ने निशा से कहा। फिर वसुधा को देख बोला, वैसे तुम ऐसे ही रहा करो वसुधा, हमेशा हंसती मुस्कुराती अच्छा लगता है तुम्हें ऐसे देखकर। वसुधा ये सुन हल्के से मुस्कुरा दी। सभी ने कुछ देर बैठ इधर उधर की बातें की और अपनी कॉफ़ी ख़त्म की, फिर अपनी अपनी क्लास की ओर चले गए। यार मैं फिर से कह रहा हूँ, बोल दे उसे कि तू उससे प्यार करता है, अमन जाती हुई वसुधा को देखकर बोला। मुझे कोई जल्दी नहीं है, एक दिन ज़रूर कहूँगा, संजय ने कहा और दोनों दोस्त अपनी क्लास की ओर जाने लगे। आज का पूरा दिन वसुधा का खुशी खुशी बीता। रात को अपने कमरे की खिड़की पे खड़ी होकर बाहर देखने लगी, लेकिन आज नीचे कोई नहीं था, ना ही ऋषि और ना ही उसकी कार। वसुधा उदास हो गई। उसे उदास खिड़की पे खड़ा देख निशा बोली, फ़ोन कर ले या फिर वीडियो कॉल या मिलने बुला ले। नहीं कर सकती, वसुधा बोली। क्यों? क्यों नहीं कर सकती? अपने पति को अब फ़ोन भी नहीं कर सकती तू? पता नहीं, मेरे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। फ़ोन करके क्या कहूँगी मैं कि आप आज मेरी खिड़की के नीचे क्यों नहीं आए? वसुधा मुंह बनाकर बोली। ये सुन निशा उसे चिढ़ाते हुए बोली, वैसे क्या फिल्मी लाइन है, वैसे क्या फिल्मी लाइन मारी है तूने, मेरी खिड़की के नीचे क्यों नहीं आए? अरे वो गाना था ना ऐसे ही कुछ, निशा याद करते हुए बोली। फिर गाना याद आते ही बोली, हाँ, शाम ढले खिड़की तले तुम सीटी बजाना छोड़ दो। निशा तुम मुझे चिढ़ा रही हो, रुको अभी बताती हूँ तुम्हें। ये बोल वसुधा निशा के पीछे दौड़ी। कुछ देर बाद दोनों सहेलियां आखिर में थक कर बेड पर गिर गई और लंबी लंबी सांसें लेने लगी। मेरी बात मान, तू फ़ोन कर ले अपने ऋषि को, निशा ने उसके हाथ में फ़ोन देते हुए कहा। हम्म, वसुधा ने कहा और फ़ोन लेकर ऋषि का नंबर लास्ट डायल में से ढूंढने लगी। उसने अभी तक ऋषि का नंबर सेव ही नहीं किया था। ऋषि का नंबर देख उसके चेहरे पे प्यारी सी मुस्कान आ गई। उसने सबसे पहले ऋषि का नंबर सेव किया, मिस्टर हस्बैंड, मिस्टर हस्बैंड के नाम से। फिर नाम देख खुद ही मुस्कुराने लगी। उसे ऐसे मुस्कुराता देख निशा बोली, अब ऐसे ही मुस्कुराती रहेगी या फ़ोन भी करेगी? हाँ करती हूँ फ़ोन, वसुधा बोली और ऋषि का नंबर डायल कर दिया। कुछ देर रिंग जाने के बाद ऋषि ने कॉल रिसीव किया। हम्म बोलो, ऋषि ने कहा। आप आप कहाँ हैं? वसुधा ने कहा। फिर अप, फिर अपने ही किए सवाल पर अपनी जीभ काट ली। मैं घर पर हूँ और कहाँ? ऋषि बोला। नहीं, मेरा मतलब आप इंदौर वाले घर में हैं या फिर यहाँ? मैं यही हूँ दिल्ली में। क्यों, कोई काम था? वो वो मुझे आपसे मिलने वो आप मुझसे मिलने नहीं आए? ये सुन ऋषि कुछ देर खामोश रहा, फिर बोला, मैंने कहा था ना कि अगर तुम्हें मुझसे मिलना हो तो फ़ोन कर देना। हाँ तो अभी कर रही हूँ ना, वसुधा एकदम से बोली और चुप हो गई। अभी तुम सो जाओ, कल मिलेंगे, ऋषि शांत भाव से बोला। कल पक्का ना? हम्म, ऋषि ने कहा। ठीक है बाय, वसुधा ने कहा और ऋषि ऋषि का कॉल कट करने का वेट करने लगी। जब वसुधा ने कॉल कट नहीं किया तो ऋषि ने पूछा, और कुछ कहना है? जी जी नहीं नहीं, वसुधा ने कहा तो ऋषि ने कॉल कट कर दिया।
कितने बुरे हैं, बस नपे तुले शब्दों में ही बात करते हैं। अरे ज़रा ज़्यादा बात कर लेंगे तो क्या इनकी कंपनी के शेयर गिर जाएंगे या बिजनेस में लॉस हो जाएगा? वसुधा ने फ़ोन देख कहा तो निशा उसे ऐसे फ़ोन से बड़बड़ाते देख हंसने लगी। अब तू क्यों हंस रही है? वसुधा नाराज़गी से बोली, यार हंसूं नहीं तो क्या करूं, तुम्हारी बातें सुनकर कौन कहेगा कि तुम लोग हस्बैंड वाइफ हो। ऐसा लग रहा है कि तू किसी पेशेंट से <laughs> उसकी हाल चाल पूछ रही है। निशा हंसते हुए बोली, तो मैं क्या करूं, अभी हमारा रिश्ता वैसा नहीं है जैसा आम पति पत्नी का होता है। हम तो एक दूसरे को अभी ढंग से जानते भी नहीं हैं, हम तो दोस्त भी नहीं हैं। वसुधा बोली, तूने इस रिश्ते को लेकर कुछ सोचा है सीरियसली? निशा पूछते हुए बोली, मतलब? वसुधा असमंजस से बोली, मतलब ये कि इस रिश्ते का भविष्य क्या है? तुम दोनों क्या हमेशा ऐसे ही रहोगे या इससे आगे भी बढ़ोगे या फिर कुछ और? कुछ और क्या? वसुधा ने पूछा। मतलब यहाँ से आगे तुम दोनों के रास्ते अलग अलग, अगर तुम दोनों में नहीं बंधती तो? कैसी बातें कर रही है निशा, ऐसा तो मैं सोच भी नहीं सकती। माना कि ये शादी हमारी मर्जी से नहीं हुई, लेकिन हम हैं तो पति पत्नी ना। अग्नि के गिर्द सात फेरे लिए हैं, ये गले में मंगलसूत्र और सिंदूर उन्होंने अपने हाथ से पहनाया है। जो तो जब तक वो खुद नहीं चाहेंगे कि हम ये रिश्ता ख़त्म करें, मैं ये रिश्ता निभाऊंगी। और वैसे भी हमारे देश में 80% शादियां अरेंज मैरिज ही होती हैं और सक्सेसफुल भी रहती हैं। वैसे ये सब तेरे मुंह से ना बहुत टिपिकल साउंड कर रहा है। निशा बोली, हाँ तो मैं टिपिकल इंडियन गर्ल, भारतीय नारी, ज़्यादा पढ़ लिख लेने से क्या हम अपने संस्कार भूल जाते हैं? नहीं ना, तो मैं अपनी शादी कैसे भूल जाऊं? वसुधा ने गले में पहना अपना मंगलसूत्र मुट्ठी में लेते हुए कहा, और अगर उन्होंने कह दिया कि उनको ये रिश्ता आगे नहीं आगे नहीं निभाना तो? निशा ने कहा, तो मैं बिना कोई सवाल किए उनकी ज़िंदगी से दूर हो जाऊंगी। अब ज़बरदस्ती तो किसी के साथ थोड़े ही रह सकते हैं। वैसे एक बात पूछूं? निशा बोली, हम्म पूछ ही लो। वसुधा ने कहा, अगर तुम दोनों को प्यार हो गया तो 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 पता नहीं, शायद सेवन रेनबो आकाश में हो, सुंदर सुंदर तितलियां उड़ रही हों, चारों तरफ फूल ही फूल खिले हों, कुछ ऐसी वाली ही फीलिंग होगी मुझे, बिल्कुल जैसा फिल्मों में होता है, लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं है। वसुधा कंधे उचकाते हुए बोली, तो फिर ये मिलने की बेकरारी क्यों? निशा ने एक और सवाल दागा। पता नहीं, अच्छा लगता है उनसे मिलना, उनसे बातें करना, सब बहुत अच्छा है। वसुधा मुस्कुराते हुए बोली, यार तेरी जगह मैं होती ना, सॉरी।
यार, तेरी जगह मैं होती ना तो यूँ हॉस्टल में नहीं, उनके साथ उनके घर में रहती, निशा ने कहा। मैं उनसे घर ले जाने के बारे में नहीं कह सकती, क्योंकि हो सकता है उन्हें इंदौर वापस जाना पड़े, तो मैं अकेले कैसे रहूँगी। अबे डफर, वो अपना बिजनेस कहीं भी देख सकते हैं और तू घर में रहेगी, जंगल में नहीं, जो तू उनके बिना नहीं रह सकती, निशा ने उसके सिर पे मारते हुए कहा। अच्छा चलो अब सो जाओ, वसुधा ने कहा तो निशा उसे गुड नाइट बोल अपने बिस्तर पे लेट गई। वहीं ऋषि हॉस्टल के बाहर रोड की दूसरी साइड अपनी गाड़ी में बैठा वसुधा की खिड़की की ओर ही देख रहा था। वसुधा को पता ना चले, इसीलिए वो सड़क की दूसरी तरफ खड़ा था। उसने वसुधा को देख लिया था, लेकिन वसुधा उसे नहीं देख पाई। वसुधा का बार बार खिड़की से नीचे देखना ऋषि को गुदगुदा गया। उसे वसुधा की ये बेचैनी सुकून पहुंचा रही थी। अगर तेरी रोमियो गिरी हो गई हो तो घर चले, रोनित ने कहा। हाँ चलो, ऋषि ने कहा तो रोनित ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। मैं पूछता हूँ कि कब तक चलेगा ऐसा? यार तू अपनी ही पत्नी से यूं चोरों की तरह छिप छिप कर मिलने आता है, उन्हें देखने आता है, इससे तो अच्छा है उन्हें घर ही ले आ, क्यों छोड़ रखा है हॉस्टल में, रोनित ने कहा। अगर वो आना चाहे तो मैं मना नहीं करूँगा, लेकिन वो अपनी खुशी से घर आए, ऋषि ने सपाट लहजे में कहा। लो ये भी कोई बात हुई यार, भाभी भी अगर यही सोच रही हूँ कि तू उन्हें खुद हॉस्टल से घर ले जाए, रोनित ने कहा तो ऋषि उसे देखने लगा। सोच, ऐसा भी तो हो सकता है ना कि भाभी भी इंतज़ार में हो कि तू उन्हें उस घर में हक से ले जाए, रोनित ने कहा तो ऋषि खामोशी से बाहर देखने लगा। तेरी झोपड़ी में कुछ नहीं आता, सॉरी, तेरी खोपड़ी में कुछ नहीं आता, दिमाग में गोबर भरा है तेरे, रोनित ने गुस्से से कहा और गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। दूसरे दिन वसुधा जल्दी उठी। आज उसे ऋषि से मिलने जाना था। आज सैटरडे है, इसीलिए उसने सुबह से अपने सारे काम जल्दी जल्दी किए। फिर क्लास के लिए कॉलेज गई और शाम पाँच बजे वो कॉलेज से अपने रूम पर आई और रेडी होने लगी। वो अपने ऊपर ड्रेसेस लगा कर देखने लगी कि वो कैसी लग रही है। कुछ देर ऐसे ही देखने के बाद आखिर में उसने एक वाइट कलर का चूड़ीदार सूट सेलेक्ट किया। वो सूट पहनकर रेडी हुई। कानों में ऑक्सीडाइज के झुमके, माथे पर सिल्वर कलर की बिंदी, मांग में सिंदूर, आंखों में गहरा काजल, होठों पे पिंक लिपस्टिक और हाथों में वाइट कलर की भरी हुई चूड़ियाँ। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो किसी आसमान की परी की तरह लग रही थी। जब निशा ने उससे ऐसे देखा तो सीटी बजाते हुए बोली, वाह, आज तो तू ऐसे तैयार हुई है जैसे अपनी पहली डेट पे जा रही है। ये सुन वसुधा ब्लश करने लगी। ओ my God, you are blushing, ये सच में तू ही है ना?
कहीं कोई और तो नहीं? निशा ने कहा। निशा मत करो ना ऐसा, वसुधा झेपते हुए बोली। अच्छा ठीक है ठीक है, लेकिन बहुत प्यारी लग रही है, देखना तुम्हारे ऋषि बाबू के तो होश ही उड़ जाएंगे, निशा ने कहा और उसके कान के पीछे काजल का टीका लगाते हुए बोली, तुझे किसी की नज़र ना लगे। ये देख वसुधा मुस्कुराने लगी। अब मुस्कुरा क्यों रही है? फ़ोन कर तेरे ऋषि को, पूछ तो सही कब आ रहे हैं तुझे लेने, निशा ने कहा तो वसुधा ने ऋषि को फ़ोन लगा दिया। ऋषि अपने ऑफिस में किसी इम्पोर्टेंट मीटिंग में था। उसका फ़ोन उसके असिस्टेंट के पास था। रिंग जाते ही असिस्टेंट ने फ़ोन देखा तो वसुधा का नाम देख वो कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर आया। उसने तुरंत फ़ोन उठाया। हेलो, वसुधा बोली। Hello, good evening ma'am, assistant बोला। कौन बोल रहा है? अनजान आवाज़ सुन वसुधा बोली, मैम मैं सर का असिस्टेंट सुमित। वो कहाँ है? वसुधा ने झिझकते हुए पूछा। मैम सर एक इम्पोर्टेंट मीटिंग में है, आप मुझे बताइए अगर कोई काम हो तो। सुमित बोला, नहीं कोई ज़रूरी काम नहीं है, बस जब वो फ्री हो जाएं तो उन्हें बता देना कि मैंने फ़ोन किया था। वसुधा बोली, यस डेफिनेटली मैम, सुमित ने कहा तो वसुधा ने फ़ोन कट कर दिया। इधर कॉन्फ्रेंस रूम में बैठा ऋषि लगातार सुमित को घूरे जा रहा था, क्योंकि वो जानना चाह रहा था कि सुमित इतनी देर से किसी से बात कर रहा था। सुमित उसकी नज़रों के भाव समझते हुए ऋषि के पास आया और नीचे झुककर बोला, सर मैम का फ़ोन था। ऋषि ने जैसे ही ये सुना उसने तुरंत अपना फ़ोन लिया और सुमित को घूर के देखा। फिर बिना कुछ कहे कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर आ गया। सब लोग मुंह खोले ये सब देख रहे थे, क्योंकि आज से पहले ऋषि कभी ऐसे बीच मीटिंग को छोड़ नहीं गया था, चाहे कितनी भी इम्पोर्टेंट कॉल क्यों ना हो। फिर आज ऐसा कौन सा इम्पोर्टेंट पर्सन का कॉल आ गया कि ऋषि अपनी इतनी इम्पोर्टेंट मीटिंग छोड़ बाहर आ गया। ऋषि ने वसुधा को कॉल किया तो वहाँ से वसुधा की प्यारी सी आवाज़ आई, हेलो। उसकी आवाज़ सुन ऋषि की आंखें खुद ब खुद बंद हो गई और होठों पे प्यारी सी मुस्कान, जैसे इस आवाज़ को अपने धड़कन में और आवाज़ की खनक को अपनी सांसों में उतारना चाह रहा हो। वसुधा दोबारा बोली, हेलो, आप सुन रहे हैं ना? हम्म, ऋषि ने खुद को संभाल कर बोला, वो आज आप आने वाले थे ना?
मुझसे मिलने, मैं कब से वेट कर रही हूँ आपका। ये सुन ऋषि के दिल को बहुत ही सुकून मिला। क्या क्या कह रही थी तुम? ऋषि ने दोबारा पूछा। मैं आपका कब से इंतज़ार कर रही हूँ। वसुधा के मुंह से दोबारा ये सुन ऋषि के दिल में सितार बजने लगे। वसुधा ने जब ऋषि से कहा कि वो कब से उसका इंतज़ार कर रही है, ये सुन ऋषि की धड़कनें बढ़ गई और मन के तार झनकृत हो उठे। उसने खुद को संभाला और बोला, हम्म, और वो क्यों? आप भूल गए, आज हम मिलने वाले थे ना, आपने ही तो कहा था कल। वसुधा ने कहा तो ऋषि जल्दी से बोला, नहीं नहीं भूला, वो बस मीटिंग में था मैं। तो इसका मतलब आपको आने में अभी टाइम लगेगा? नहीं, हो गई मीटिंग, मैं आ रहा हूँ। तो फिर जल्दी आइए ना। हाँ आ रहा हूँ, बस थोड़ी देर में पहुँचता हूँ, ऋषि ने कहा और कॉल कट कर फ़ोन को देखने लगा। इस समय उसके कोल्ड से फेस पर हल्के भाव बदलने लगे थे। कोई उसका इतनी बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है, ये ख्याल ही उसके सुकून ये ख्याल ही उसे सुकून पहुंचा रहा था। वो बिना किसी को कुछ इन्फॉर्म किए ऑफिस से बाहर आया और गाड़ी में बैठ वसुधा के हॉस्टल की ओर निकल गया। कुछ ही दूर में कुछ ही देर में वह वसुधा के हॉस्टल के गेट पर था। उसने वसुधा को फ़ोन किया, नीचे आ जाओ। ये सुन वसुधा खुश होते हुए बोली, जी अभी आई। निशा वो आ गई, मैं जा रहा मैं जा रही हूँ। वसुधा ने निशा के गले लगते हुए कहा और बाहर जाने लगी। सुन, निशा की आवाज़ पे वसुधा रुकी तो पलट कर उसे देखा। हो सके तो पूछ कर पूछ कर देख लेना कि वो तुझे अपने साथ अपने घर में रखेंगे या नहीं। निशा ने कहा, मैं नहीं पूछने वाली, वो मुझसे मिलने आ रहे हैं, मेरे लिए इतना ही बहुत है। क्यों है इतना बहुत? निशा के सवाल पर वसुधा ने उसे एक नज़र देखा। अभी मैं जा रही हूँ, वो मेरा वेट कर रहे हैं, इस बारे में बाद में बात करते हैं, वसुधा ने कहा और वहाँ से नीचे चली गई। उसके जाते ही निशा ने कहा, तुम मानो या ना मानो वसु, लेकिन तुम्हें तुम्हारे मिस्टर हस्बैंड से प्यार हो गया है। बस देखते हैं इसका एहसास तुम्हें कब होगा। वसुधा नीचे आई तो देखा ऋषि की कार गेट पर ही खड़ी थी। वो धीरे धीरे कदम बढ़ाते गेट की ओर जाने लगी। ऋषि की नज़रें जब वसुधा पर गई तो वो पलकें झपकाना ही भूल गया। वाइट कलर के चूड़ीदार सूट में वसुधा संगमरमर में तरासी हुई किसी खूबसूरत मूरत की तरह लग रही थी। उस पर माथे पर दमकता लाल सिंदूर अपनी अलग ही कहानी कह रहा था।
वो सिंदूर वसुधा का सिर्फ उसके होने का एहसास दिला रहा था। वसुधा कभी हवा में उड़ते अपने बालों को अपनी उंगलियों से कान के पीछे करती तो कभी अपने निचले होंठ को दांतों से हल्के से काटती, कुछ सकुचाती, अपनी झिझक मिटाती। वो गाड़ी की ओर बढ़ रही थी। ऋषि की नज़रें उसके चेहरे से फिसलती उसके होठों के नीचे काले तिल पर जाकर ठहर गई। जाने क्या कशिश थी उस तिल में कि ऋषि की नज़रें खुद ब खुद ही उस पर टिक जाती। वसुधा अब गाड़ी तक पहुंच गई, लेकिन अंदर बैठने में वो अब भी झिझक रही थी। ऋषि बाहर आया और उसकी ओर आकर गाड़ी का दरवाज़ा खोल वसुधा को अंदर बैठने का इशारा किया तो वसुधा अंदर बैठ गई। ऋषि भी ड्राइविंग सीट पे आके बैठ गया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। काफ़ी देर तक दोनों ही चुप रहे, कोई किसी से बात नहीं कर रहा था। ऋषि बस सड़क की ओर देख ड्राइव किए जा रहा था, ये सोच कर कि वसुधा कुछ बोली, और वसुधा भी यही सोच रही थी कि ऋषि कुछ बोले, इस वजह से दोनों खामोश थे। ऋषि ने वसुधा को देखा जो जाने कब से उसे ही देख रही थी। ऋषि की देखते ही उसने अपनी नज़रें फेर ली। ऋषि ने मन में कहा, मुझे मिलने तो ऐसे बुलाया है जैसे मुझे एक नज़र देखे बिना रह नहीं सकती, और अभी एकदम से खामोश। इस लड़की का भी कुछ नहीं आ, इस लड़की का भी कुछ समझ नहीं आता। वसुधा ने एक बार वसुधा ने एक बार फिर उसकी ओर देखा और वो भी मन ही मन बड़बड़ाने लगी, ये मिस्टर हस्बैंड भी एकदम खड़ूस हैं, मुझसे कुछ बात ही नहीं कर रहे, पता नहीं कहाँ ले जा रहे हैं। ऋषि ने जब काफ़ी देर तक वसुधा की नज़रें खुद पर महसूस की तो आखिर बोल ही पड़ा, कब तक ऐसे घूरती रहोगी? जानता हूँ कि मैं हैंडसम हूँ। जी। वसुधा ने अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके उसे देखा, और नहीं तो क्या, कब से घूरे जा रही हो, कुछ बोल ही नहीं रही। आप भी तो खामोश हैं, बोल तो आप भी कुछ सकते हैं ना। वसुधा ने कहा तो ऋषि ने उसे आंखें छोटी करके देखा। वसुधा ने भी उसे देख मुंह बना लिया। ये देख ऋषि के चेहरे पे हल्की सी मुस्कान आ गई। ये बताओ कहाँ चलना है? जहाँ आप ले चले। वसुधा बोली तो ऋषि की नज़रें एक बार फिर वसुधा पे टिक गई। कहीं चलकर लंच करें? ऋषि ने उसे देखकर कहा, लंच ही करना होता तो आपके साथ क्यों आती, मैं हॉस्टल में ही कर लेती। वसुधा धीरे से बड़बड़ाई, लेकिन ऋषि ने सुन लिया। किसी मॉल में चलकर शॉपिंग करें? ऋषि ने कहा, मेरे पास सब कुछ है, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, और मुझे शॉपिंग ही करनी होती तो आपको मिलने ना बुलाती। ये सुन ऋषि ने <laughs> गाड़ी पे ब्रेक लगाया और वसुधा की ओर देखकर बोला, तो कर तुम करना क्या चाहती हो? ये नहीं करना वो नहीं करना, तो क्या पूरे दिन ऐसे सड़कों पे घूमना है क्या? ओह वो मुझे, हाँ मुझे गोलगप्पे खाने हैं। वसुधा ने गोलगप्पे के ठेले की ओर देखकर कहा।
ऋषि ने भी मुड़कर उस ओर देखा। वो वसुधा को मना करता, तब तक वो गाड़ी से निकल गोलगप्पे वाले के पास पहुंच गई। ऋषि भी बाहर आया और बोला, वसुधा ऐसे गोलगप्पे खाना क्या सेफ है? अरे इसमें क्या बुराई है, मेरी मानो तो आप भी खाइए, बहुत ही टेस्टी होते हैं, वसुधा ने कहा और गोलगप्पे वाले से चहकते हुए बोली, भैया गोलगप्पे खिलाना तीखे वाले। वसुधा, तुम्हें नहीं लगता कि ये सड़क के गोलगप्पे कितने अनहाइजीनिक है और तीखे? कम ऑन, तुम मेडिकल स्टूडेंट होकर भी ये सब खा रही हो। एक काम करते हैं, हम किसी अच्छे से रेस्टोरेंट जाते हैं, वहाँ तुम जितना मर्जी हो गोलगप्पे खा लेना, लेकिन यहाँ नहीं प्लीज़। ऋषि उसको रोकते हुए बोला, ओह द फेमस ऋषि खन्ना, आप हैं और होंगे कहीं के अमीर ज़्यादे, लेकिन मैं नहीं, और ये सारे चोचले भी ना अमीरों के ही हैं, मुझे तो यहीं के गोलगप्पे खाने हैं। अच्छा वैसे मैं तुम्हें याद दिला दूं कि तुम भी इन्हीं अमीर ज़ादों में आती हो, तुम कहीं फुटपाथ के किनारे से नहीं आई हो, और ये सड़क वाले गोलगप्पे खाने के लिए भी मैं तुम्हारे लिए ही रोक रहा हूँ, वरना ऋषि खन्ना इतना कमज़ोर नहीं कि गोलगप्पे खाकर उसकी तबीयत बिगड़े। ऋषि भी एटीट्यूड में बोला, अच्छा तो फिर हो जाए गोलगप्पे कंपटीशन, देखते हैं कौन जीतता है। वसुधा उछलते हुए बोली, ठीक है तो फिर देखते हैं, ऋषि भी बोला और दोनों ने गोलगप्पे वाले से गोलगप्पे खिलाने को कहा। वन टू एंड थ्री, वसुधा बोली और गोलगप्पे खाने स्टार्ट कर दिए। दोनों ने लगभग बीस से तीस गोलगप्पे खा लिए, लेकिन कोई रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। खाते खाते वसुधा की आंखों से और नाक से पानी बहने लगा। उसका पूरा चेहरा लाल हो गया। उसकी हालत देख ऋषि ने आखिरी गोलगप्पा खाना रोक दिया और बोला, मैं हार गया, अब नहीं खा सकता। वसुधा खुश होते हुए बोली, देखा मैंने कहा था ना कि मैं ही जीतूंगी और और आप हार जाएंगे। हम्म, मैंने अपनी हार मान ली, ऋषि ने वसुधा को देख हल्की सी मुस्कान के साथ कहा। ऋषि ने गोलगप्पे वाले को पैसे दिए और दोनों गाड़ी में आकर बैठ गए। ऋषि ने वसुधा का चेहरा देख अपनी जेब से रुमाल निकाला और वसुधा के चेहरे को पोंछने लगा। वसुधा बहुत प्यार से उसे देख रही थी। अब कहाँ चलना है? ऋषि ने उससे दूर होकर पूछा। कहीं नहीं, बस ऐसे ही आपके साथ रहना है, वसुधा एकदम से बोली तो ऋषि उसे हैरानी से देखने लगा। वसुधा ने नजरें चुराते हुए कहा, कोई गाना लगाऊं? मैं कोई गाना ही लगा देती हूँ। ये बोल उसने म्यूजिक सिस्टम ऑन कर दिया। सुना है तेरे दिल पे मेरा कहीं ना कहीं नाम लिखा है, देखो ना मेरी आंखों में तुम, छुपा है मेरा ख्वाब छुपा है। गाने की हर एक लाइन के साथ वसुधा की नजरें वसुधा की नजरें वसुधा की नज़रें ऋषि पर ही होती। ऋषि को भी इसका एहसास था, लेकिन उसने बिना ध्यान दिए बस अपनी ड्राइविंग पर ही ध्यान दे रहा था। रहते हैं ना ये हमेशा रंग रूप दोनों, ज़िंदगी का ये सफ़र है छाँव धूप दोनों। इन हवाओं में रहेगी तेरी मेरी खुशबू, तेरे पीछे मैं चलूँगी जहाँ जाएगा तू। वसुधा इस समय ऋषि के लिए क्या महसूस कर रही थी, इसका एहसास उसे नहीं था या वो जानना ही नहीं चाह रही थी। ऋषि खामोशी से गाड़ी ड्राइव कर रहा था। जब वसुधा से रहा नहीं गया तो आखिर पूछ ही लिया, आज आप ड्राइव क्यों आज आप ड्राइवर क्यों नहीं लाए? क्यों, तुम्हें मेरे साथ डर लग रहा है क्या? नहीं, बोर हो रहा है। आप ऐसे रोबोट की तरह बस ड्राइव किए जा रहे हैं, कुछ बोल ही नहीं रहे। वसुधा धीरे से बुदबुदाई, क्या क्या कहा? हूँ, कुछ नहीं, आप ड्राइव कीजिए। वसुधा, कहाँ जाना है? कुछ तो कहो, ऐसे कब तक ड्राइव करूँगा? देखो, हम शहर से बहुत दूर आ गए हैं और तुम्हें वापस हॉस्टल लौटने में देर हो जाएगी। हॉस्टल जाना भी कौन चाहता है? वसुधा ने फिर से धीरे से कहा, ये तुम आहिस्ता आहिस्ता क्या बुदबुदा रही हो, जरा जोर से बोलो। ऋषि झुझलाते हुए बोला, कुछ नहीं, बस यही कहना चाहती हूँ कि आप ना एक नंबर की। वसुधा बोलते बोलते रुक गई। ऋषि ने फिर से गाड़ी साइड में रोकी और वसुधा की बाँह पकड़ उसको खुद की तरफ एकदम से खींच बोला, क्या क्या हूँ मैं, बोलो। ऋषि की नज़दीकी से वसुधा की सांस अटक गई। वो हकलाते हुए बोली, वो वो, वो आप आप बहुत हैंडसम हो और बहुत अच्छे हो। सच में यही कहना चाहती थी? ऋषि ने उसकी आंखों में झांक कर पूछा तो वसुधा भी उसकी भूरी आंखों में देख हो गई। बोलो, क्या यही कहना चाह रही थी? ऋषि ने दोबारा पूछा तो पहले उसने हाँ में फिर ना में गर्दन हिला दी। तो फिर आप ना ऐसे मत देखा करो मुझे, मैं ना खो, मैं ना खो जाती हूँ, वसुधा ने कहा और अपनी आंखें बंद कर ली। क्या? ऋषि ना समझी से बोला तो वसुधा ने अपनी आंखें खोली और बिना डरे उसकी आंखों में देखने लगी। हाँ, आप एक तो घूरते हो तो डर लगता है, दूसरा मेरी आंखों में ऐसे झांक कर देखते हो तो मेरी सांस सूख जाती है। आप सच में एकदम नीम चढ़े करेले की तरह हो, खड़ूस अकड़ू सड़ू और इतने बोर कि आपके साथ क्या करे बंदा, ये सोचने को मजबूर हो जाता है। अब मैं कब से आपके साथ हूँ, लेकिन मजाल है आपने जो मुझसे कोई बात की हो, सिर्फ चार शब्द के अलावा। वो तो ये वो तो ये गाने चल रहे हैं, वरना ये सफ़र काटना मुश्किल हो जाता। कब से रोबोट की तरह बस गाड़ी चलाए जा रहे हैं और मुझे घूर रहे हैं। आपको पता है आपसे मिलने के लिए मैं कितना एक्साइटेड थी। सोचा था आपके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करूंगी, कुछ अपनी कहूंगी और कुछ आपकी सुनूंगी, लेकिन नहीं, आप तो कुछ बोलते ही नहीं। या आपका हमेशा एटीट्यूड में रहना ज़रूरी है क्या?
माना कि आप बहुत हैंडसम हो, लेकिन मैं भी कुछ कम नहीं हूँ। पूरे दो घंटे सोचने के बाद ये ड्रेस पहन कर आई, ये सोच कर कि आपको पसंद आएगा। पसंद आना तो दूर, आपने एक बार भी नज़र भर देखा नहीं मुझे। मैं आपको अच्छी नहीं लगती ना, आपको मैं पसंद नहीं। बोलते बोलते वसुधा की नज़र भारी हो आई। ओह सॉरी, बोलते बोलते वसुधा की आवाज़ भारी हो गई और उसका गला रोंद गया और आंखों में नमी आ गई। ऋषि सिर्फ हैरानी से वसुधा को देखे जा रहा था। शादी के बाद पहली बार वसुधा इतना ज़्यादा बोली थी, वरना तो ऋषि को लगता था कि शायद वसुधा को ज़्यादा बोलना पसंद ही नहीं, वो बोलती ही कम है। वसुधा अपनी ही धुन में लगातार बोले जा रही थी। ऋषि हैरानी से ऋषि हैरानी से सुन रहा था। वसुधा जब शांत हुई तो उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। ऋषि ने जब उसकी आंखों में आंसू देखे तो उसे अच्छा नहीं लगा। उसने उसकी कलाई पकड़ खींच अपने सीने से लगा लिया। वसुधा उसके सीने से लगते ही जोर से फफक पड़ी। ऋषि आहिस्ता आहिस्ता उसके बालों को उसके बालों को सहलाए जा सहलाते हुए उसे शांत कर रहा था। चुप हो जाओ वसुधा, देखो ऐसे रोना बंद करो, नहीं होना मुझे चुप, मैं और जोर से रोऊंगी, क्या कर लेंगे आप? वसुधा सिसकते हुए बोली। मैं मैं क्या करूँगा? कुछ नहीं, बस तुम ये रोना बंद करो। अब क्या मेरे रोने पर भी पाबंदी है? ये बोल वसुधा जोर जोर से रोने लगी। अच्छा अच्छा ठीक है, रोना चाहती हो तो रो लो, बस एक बार मेरी बात सुन लो। ऋषि बोला। नहीं सुननी मुझे आपकी कोई बात, वसुधा सुबकते हुए बोली। तो ऋषि ने उसकी ठोड़ी को पकड़ा, अपनी हथेली रखी और अपनी उंगली से उसके चेहरे को ऊपर किया तो देखा वसुधा का पूरा चेहरा आंसुओं से भीगा था। आंखों का काजल बहकर फैल गया था। वसुधा मेरी तरफ देखो, ऋषि ने कहा तो वसुधा ने बिना उसकी ओर देखे ना में गर्दन हिला दी। ये देख ऋषि के चेहरे पे ना चाहते हुए भी मुस्कान आ गई। बस एक बार मेरी तरफ देख लो, बस एक बार प्लीज़ वसु, ऋषि ने कहा तो वसुधा ने नजरें उठाकर ऋषि को देखा। उसकी आंखों में देखते ही वसुधा खो गई और ऋषि वसुधा की भूरी आंखों में दोनों एक टक एक दूसरे में खोए रहे। वसुधा सुबकते हुए ऋषि की आंखों में देख रही थी। ऋषि की नजरें भी वसुधा के खूबसूरत चेहरे पर ही थी। रोने की वजह से उसकी आंखें और नाक लाल हो गए थे। इस समय वो किसी नाजुक गुड़िया सी लग रही थी और उस पर उसके गुलाब की पंखुड़ियों से नाजुक जो होंठ कांप रहे थे, उसके लजते होंठ और नीचे के काले तिल को देख ऋषि का दिल आज बगावत पर था। वो मदहोश सा उसके होठों के करीब आ रहा था। इसके पहले कि ऋषि के होंठ वसुधा के होठों को छूते वसुधा अपने होश में आई और उसने अपना मुंह फेर लिया। ऋषि भी अपने होश में आया और तुरंत वसुधा से दूर हुआ। अब दोनों एक दूसरे से नजरें चुराने लगे। ये मैं क्या करने जा रहा था, मुझे क्या हो जाता है इसको देखकर, मेरा खुद पर काबू ही नहीं रहता। ऐसे कैसे मैं उसकी परमिशन के बिना उसके करीब आया, उसे कितना बुरा लग रहा होगा। ऋषि मन में सोचने लगा, हे भगवान, ये मुझे क्या हो गया था, मैं इनकी आंखों में खोने लगी हूँ। ये मिस्टर हस्बैंड को कोई जादू वादू आता है क्या? वो मुझे किस, नहीं नहीं, ऐसे कैसे किस कर सकते हैं, माना कि पति हैं मेरे, लेकिन ऐसे कैसे, मैं उनके लिए कुछ फील थोड़ी करती हूँ, और बिना फीलिंग्स के ऐसे करीब आना, नहीं नहीं। वसुधा भी मन ही मन सोचने लगी। दोनों ऐसे ही अपने ख्यालों में खोए रहे कि कुछ देर बाद वसुधा ने अपना गला साफ करते हुए कहा, चले। हम्म, ऋषि ने कहा और गाड़ी स्टार्ट कर दी। एक बार फिर गाड़ी में खामोशी छा गई। वसुधा बार बार ऋषि को देखती, फिर ऋषि के देखने पर नजरें फेर लेती। अब आप फिर से खामोश हो गए। आखिर वसुधा ही बोल पड़ी, कहाँ जाना है अब बताओगी? ऋषि ने पूछा। आप गाड़ी वापस आप गाड़ी वापसी की ओर घुमा लो, वसुधा बोली। क्यों, तुम्हें तो आगे ही आगे जाना था ना? हाँ, लेकिन आपने ही कहा ना कि हम बहुत दूर आ गए हैं, तो आप यू टर्न ले लो, वसुधा ने कहा। तो ऋषि ने अगले सिग्नल से गाड़ी घुमा ली। वैसे तुम इतना बोल लेती हो, मुझे ये पता नहीं था, ऋषि वसुधा की ओर देखकर बोला। मतलब? मतलब ये कि तुमने पहली बार इतना बोला है, वो भी एक साथ। मैं तो हैरान ही हो गया कि तुम बोल भी लेती हो। आप मजाक उड़ा रहे हैं मेरा? नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं तो खुश हूँ कि तुमने अपने मन की बात बोली और साथ ही पहली बार किसी ने मुझे डांटा है। ओह सॉरी उसके लिए। सॉरी क्यों? हर पत्नी अपने पति को डांटती है, तो तुमने भी डांट लिया तो क्या हो गया? ऋषि ने वसुधा की ओर हल्का सिर झुकाकर शरारत से बोला तो वसुधा मुस्कुराने लगी। वो दोनों कुछ दूर ही चले थे कि अचानक से गाड़ी झटके देते देते रुक गई। इसे क्या हुआ? ऋषि ने स्टीयरिंग पर हाथ मारते हुए बोला। उतर कर देखेंगे तो पता चलेगा ना, वसुधा बोली। हम्म राइट, तुम बैठो, अभी देखता हूँ, ऋषि ने कहा और गाड़ी से बाहर आया। उसने बोनेट खोला और कुछ चेक करने लगा। वसुधा भी बाहर आई। कुछ पता चला? वसुधा ने पूछा।
तुम बाहर क्यों आई? गाड़ी के अंदर जाओ। इस तरह सुनसान रास्ते पे तुम्हारा ऐसे बाहर रहना सेफ नहीं है। कुछ नहीं होगा। पहले ये बताइए, गाड़ी चलते गाड़ी चलते चलते रुक क्यों गई? वसुधा ने पूछा। वसुधा, मैंने कहा ना तुम अंदर जाओ। अरे आप हैं ना मेरे साथ, फिर किस बात का डर? मैं आपके साथ सेफ फील करती हूँ, वसुधा बोली तो ऋषि एक बार फिर चुप हो गया। क्या सच में वसुधा को ऋषि पे इतना विश्वास है या उसने ये सिर्फ बोलने को बोल दिया? ऋषि मन में सोचने लगा। क्या हुआ, आप कहाँ खो गए? वसुधा उसके सामने आई और उसकी आंखों में देखते हुए बोली, कहीं नहीं। ऋषि संभलते हुए बोला, तो फिर बताइए क्या हुआ? पता नहीं। तो अब क्या करें, अब हम घर कैसे जाएंगे? वसुधा कंधे उचका कर बोली, मैं फ़ोन कर दूसरी गाड़ी मंगवा लेता हूँ, ऋषि ने कहा और सुमित को फ़ोन किया। सुमित ऑफिस में बैठा ऋषि को ही कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था। उसके फ़ोन पर जब ऋषि का नंबर फ्लैश हुआ तो वो तुरंत फ़ोन रिसीव करते हुए बोला, सर आप कहाँ हो? मैं कब से आपका फ़ोन ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन आउट ऑफ नेटवर्क था। आप ऐसी कौन सी जगह चले गए सर, और आप अकेले ही बिना किसी को कुछ बताए ऐसे कैसे जा सकते हैं? सुमित ने सवालों की झड़ी लगा दी। सुमित सुमित, अब मैं बोल रहा हूँ, ऋषि ने कहा। सॉरी सर, बोलिए ना सर, सुमित थोड़ा डर डरते हुए बोला। मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है, तो प्लीज़ यहाँ एक गाड़ी भेज दो जल्दी। सर आप कहाँ हैं? आप लोकेशन सेंड कीजिए, गाड़ी आ जाएगी। सुमित, मैं ड्राइव करते हुए थोड़ा दूर आ गया हूँ, शहर से बाहर जो जंगल वाला रास्ता है ना, वहीं पर हूँ। तुम जल्दी से गाड़ी भेजो। सर आप कहाँ, सर आप वहाँ क्यों गए? आपको पता है ना वो जगह कितनी डेंजरस है, आप अकेले ही चले गए, आप कितने लापरवाह हो सर, सुमित परेशान होते हुए बोला। सुमित, तुम मुझे लेक्चर देना बंद करो और तुम्हें मुझसे बहस करने की इजाज़त नहीं दी गई है। चुपचाप गाड़ी भिजवाओ फ़ौरन, ऋषि ने थोड़ी सख्त आवाज़ में कहा। सॉरी सर, मैं अभी गाड़ी भिजवाता हूँ, सुमित ने कहा तो ऋषि ने बिना कुछ कहे फ़ोन कट कर दिया। वसुधा उसे ही देख रही थी। वो उसे देखती हुई बोली, आप इतना गुस्सा क्यों करते हैं? नहीं, मैं बिना वजह गुस्सा नहीं करता, ऋषि सपाट लहजे में बोला। अच्छा, तो अभी आप क्या तो अभी आप क्या कर रहे थे? वसुधा ने भौहें उचका कर पूछा। वो वो तो सुमित से बात कर रहा था, वो मुझे नसीहतें दे रहा था और मैं फालतू में किसी की एडवाइस नहीं लेता, ऋषि सीधे सीधे बोला।
ओह, आप वो आपकी असिस्टेंट है, चिंता होगी उनको आपकी। वसुधा समझाते हुए बोली, जानता हूँ कि उसे मेरी चिंता है और सुमित मेरा बहुत ही वफादार और ट्रस्टवर्थी एम्प्लॉई है, लेकिन अगर उसे ये बात पता चल गई ना तो वो मेरे सिर पर बैठ जाएगा, फिर भाव बढ़ जाएंगे उसकी, और ये मैं बिल्कुल नहीं चाहता। ऋषि अपने ही एटीट्यूड में बोला, बहुत ही चालू हैं आप। वसुधा बोली तो ऋषि उसे आंखें छोटी करके देखने लगा। वसुधा सकपका गई और तुरंत बात बदलते हुए बोली, गा, गाड़ी कब आएगी? आ जाएगी, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि हम बहुत दूर आ गए हैं। हम्म, लेकिन तब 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 तक क्या करें? वो अपनी बड़ी बड़ी आंखें चमकाते हुए बोली, तब तक बातें करते हैं, चलो गाड़ी में बैठते हैं। ऋषि बोला और गाड़ी का डोर ओपन कर वसुधा को देखने लगा। वसुधा ने गाड़ी का डोर बंद करते हुए बोली, नहीं मुझे नहीं बैठना, मुझे बाहर ही अच्छा लग रहा है। वसुधा, कहा ना कि जानती हूँ ये जगह डेंजरस है, लेकिन मैं भी तो मैंने भी तो कहा ना आपको कि आप हो ना मेरे साथ, तो मुझे डरने की क्या ज़रूरत है। वसुधा मुंह बनाकर बोली तो ऋषि कुछ बोल ही ना सका। वसुधा अब वहीं आसपास घूमने लगी और ऋषि अपने हाथ की घड़ी बांधे उसे ही देखे जा रहा था। दोस्तों, इस कहानी के इस चैप्टर का एंड यहीं पर कहती हूँ। मिलती हूँ इस कहानी के नेक्स्ट चैप्टर के साथ। कहानी अच्छी लग रही हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ कहानी को खूब सारा लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर सेलेक्ट कर दी, ताकि जब भी मैं इस कहानी का नया एपिसोड अपलोड करूं तो आप लोगों का उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।